यूकरेन से एक ऐसी खबर सामने आई है जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है, चौका दिया है दरसल इस्रेल ने ये फैसला कर लिया कि वो अब यूकरेन को आईरेंड डोम एर डिफेंस नहीं देगा अगर ये एर डिफेंस जेलिंस्की हासल कर लेते तो यूकरेन की महा जंग में पूतिन को पीछे हटना ही पड़ता लेकिन पूतिन ने एक ऐसी चाल चली कि जेलिंस्की का ये सपना भी तूट गया है कि पूतिन की चाल को समझ पाना मुश्किल ही नहीं ना मुम्किन है पूतिन की मैसाइल के धमाकी की आवाज तो सिफ जोकरेन में ही सुनाई देती है लेकिन पूतिन जब प्रेस कॉन्फरेंस करते हैं और बयान देते हैं तो उनकी बयानों की गूँज पूरी दुनिया को सुनाई देती है पूतिन का दोस्त हो या फिर दुश्मन हर कोई पूतिन की बात गौर से सुनता है और इसलिए पूतिन के हर बयान के बात जंग में जैलन्सकी की राह और मुश्किल हो जाती है अब नई खबर ये आई है कि इसरेल ने भी जैलन्सकी को बहुत बड़ा जटका दे दिया है रूस इस सुवक्त इरान का जिगरी दोस्त है और इरान से इसरेल की कटर दुश्मनी है लेकिन इसकी बाद भी जैलन्सकी इसरेल से हत्यार हासिल करने में फेल हो गए है लेकिन इसरेल ने इस बार ऐसा बयान दिया है कि जैलन्सकी के लिए जंग जीतने के सारी दर्वाजे लगभग बंद हो चुके है आखिर क्या है इसरेल के ब्रधान मंत्री बैंगमिन नेतन याहू का एहन बयान कैसी इरान की चाल काम्याब हो गई सब कुछ हम आपको बताने वाले हैं लेकिन सबसे पहले बात करते हैं पुतिन के उस बयान की जिसने जैलन्सकी को चारों खाने चित कर दिया है अभी दो हफतों पहले ही पुतिन ने एक बयान दिया था पुतिन ने रूस के एक आर्थिक सम्मेलन में ये कहा था कि जैलन्स की यहूदी नहीं है और वो यहूदी होने का सिर्फ दिखावा करते हैं पा टेखनीके नशट कज़दे दिन प्रिस्खोड़ रोस्त उट्रात एते टेखनीके ग्देटा श्चास ना सिगशने दिन 186 तांक पाटेरना उक्राइनिसका आर्मी इए 186 ए 418 ब्रोणे मशिन ब्राइचिन क्लस आँ बहुताओ यह था जब पतिन ने बायां दिया तो हर किसी को लगा कि आकर पतिन जैसा स्टेट्समैन किसी राजनेता के धर्म को लेकर ऐसा बयान क्यों दे रहा है लेकिन अब जाकर ये राज खुला है कि जैलन्सकी अपने यहूदी होने का फायदा उठा कर इस्राइल के साथ रिष्टों को मजबूत कर रहे थे क्योंकि इस्राइल एक यहूदी बहुल देश है और अब इस्राइल के प्रधान मंत्री का ये एहम बयान आ गया है कि उन्होंने जैलन्सकी को आइरन डूम जैसा दुनिया का सबसे बैतरीन एर डिफेंस देने से साफ साफ इनकार कर दिया है यानि जैलन्सकी का यहूदी यहूदी भाई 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 वाला फामूला पुतिन ने फेल कर दिया है आपको जान कर हैरानी होगी कि इस्राइल ने योकरेन को आइरन डूम देने से इनकार कर दिया इसकी एक वज़ए इरान भी है आखिर ये वज़़ए क्या है आपको आगे बताएंगे लेकिन पहले इस्राइल के प्रधान मंद्री का एहम वयान जान लेते हैं दरसल बेन्यमीन मेतन याहू ने कहा है कि ये समझना महत्तुपूर्ण है कि हम इस संभावना से भी चिंतित है कि इरान हमारे ही हत्यारों का उप्योब हमारे खलाब कर सकता है इस्राइल एक घनी आबादी वाला देश है और पिछले सालों में फेरिस्टीन से होई लडाईयों में अगर इस्राइल की ज्यादा जन्हानी नहीं हुई है तो इसका पूरा श्रे आईरन दोम की प्रणाली को जाता है जिसने दुश्मन द्वारा हम पर लक्ष कर लॉंच किये गए 95 प्रतिशत मिसाईलों और रॉकेटों को सफलता पूरवत रोप दिया है अगर हमने आईरन दोम की प्रणाली योक्रेन को दी और योक्रेन की किसी गलती से ये तख्वीद इरान के हाथों में पढ़ दे तो इरान रिवर्स इंजिनिंग से आईरन दोम का धोर निकाल लेगा और इस्रायल के अंदर रह रहे हमारे लाखों नागरिकों की जान खत्रे में पढ़ जाएगी दरसल पैनेमिन नेतन याहू ये बात बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि इरान रिवर्स इंजिनिंग करने में माहिर यहां ये भी समझना जरूरी है कि आखिर रिवर्स इंजिनिंग होती क्या है दरसल दुश्मन देश के हथियार के गुर्जों को खोल कर हथियार की टेकनोजी हासिल करके फिर दोबारा हू बहू वैसा ही हथियार बना कर तयार कर देना ही रिवर्स इंजिनिंग कहा जाता है शीन को भी रिवर्स इंजिनिंग की कला में माहिर माना जाता है वो अमेरिका के कई हत्यारों के reverse engineering सफलता पूर्वा कर चुका है। तरसल कोई भी देश की ये नहीं चाहता है कि उसकी explosive technology किसी अन्य देश खास कर दुश्मन देश के पास चली जाए। यही वज़े है कि ऐसे देश हमेशा अपने हत्यारों को समाल कर रखते हैं और दुश्मन के कबजे में पहुंचने से पहले ही नश्ट करने में भरूसा रखते हैं। इरान भी चीन की तरह reverse engineering की कला में master रहा है। ऐसे कई हत्यार हैं जो विदेशी हैं लेकिन इरान ने घलत तरीके से हासिल करके उसके reverse engineering करके विदेशी technology को हासिल कर लिया है। जैसे इरान का ड्रोन शाहिद 136 reverse engineering से बना है। इरान के इस ड्रोन में जर्मनी का engine लगा हुआ है जो 20 साल पहले इरान ने अवैद भूप से हासिल किया था। अब आप जरा सोचिए कि इरान के ड्रोन में technology जर्मनी की लगी है। लेकिन वो जर्मनी के ही मित्र देश योकरीन के खिलाफ इस्तिमाल हो रही है। इस इरानी ड्रोन से भी इसरेल को कितना बड़ा नुकसान पहुँचा है। ये आप इन आकणों से समझ सकते हैं। इरान ये दावा करता है कि उसके ड्रोन शाहिद 136 की रेंज 2500 किलोमीटर है और इरान की राजधानी तेहरान की दूरी इसरेल से करीब 2000 किलोमीटर है। इरान की एक हथियार कंपनी है जिसका नाम है IDI, इसे रक्षा उद्योग संगठन भी कहा जाता है। ये इरान की एक स्वदेशी हथियार निर्बाता कंपनी है जो रिवर्स इंजिनरिंग करने के लिए बधनाम है और इरान के लिए हथियार भी बनाती है। इस पर आरोप है कि ये हाल के कुछ वर्षों में अमेरिका, सोवियत संग और चीन जैसे देशों के हथियारों की टेक्नोलोजी को चुरा चुका है। जैसे इरान ने एक होवेज़जर दोप बनाई है, जैसे रोट डू कहा जाता है, माना जाता है कि इस दोप को इरान की इसी कंपनी ने रूस और अमेरिका की टेक्नोलोजी को चुरा कर बनाया है। इरान ने मिसाइल बनाने के लिए भी संयुक्त राज्य अमेरिका, उत्तर कोरिया और हूस की मिसाइल टेक्नलोजी को चोरी किया है मिसाल के लिए इरान की मिसाइल सयद वन के बारे में कहा जाता है कि ये चीन की टेक्नलोजी को चोरा कर बनाई गई है इस मिसाल को चीन की HQ-2 SAM मिसाइल का आधुनिक संस्करण माना जाता है ये भी HA-2 SAM की तरह 200 किलोग्राम का हत्यार है और इसकी स्पीड लगभग 1200 मीटर प्रती सेकंड है दावा किया जाता है कि इरान की मिसाइल सायद 2 1989 की क्रांती से पहले संयुक्त राज्य अमेरिका से प्राप रिम-67 मिसाइल का इरानी वर्जन है जो रिवर्स इंजिनरिंग से बना है दरसल 1989 की क्रांती से पहले इरान और अमेरिका में दोस्ती थी और तब इरान को अमेरिका ने रिम-66 मिसाइल दी थी जिसकी टेक्नोजी अब इरान चुरा चुका है एक्सपोर्स दावा करते हैं कि इरान का साईगे फाइटर जेट भी अमेरिका के फाइटर जेट के टेक्नोजी के रिवर्स इंजिनरिंग है दिसंबर 2011 में इरान ने घोशना की थी कि उसने एक अमेरिकी RQ-170 सेंटिनन ड्रोन को पकड़ लिया है इरान ने दावा किया था कि ये ड्रोन जासूसी करने के लिए इरानी हवाई क्षित्र में घुसपैट करके आया था इरान ने अमेरिका के इस ड्रोन को वापस नहीं किया बलकि उस अमेरिकी ड्रोन की रिवर्स इंजिनरिंग शुरू कर दी इरान के इंजिनिरों ने ड्रोन के डिजाइन और तक्नीच को सब्तलत अप्वर्वक समझ लिया और फिर स्टेल्थ ड्रोन का इरानी वर्जन तयार कर लिया है। इसके अलावा भी इरान ने यूएबी, क्रूस मेसाइल और लड़ाको विमान भी आधुनित तक्मीक वाले तयार कर लिया है। उत्तर कोरिया की योनो श्रणी की पंडुपियों पर आधारित इरानी वर्जन की पंडुपियां भी तयार हो चुकी हैं। इस वज़े से इरान की नौसीना की ताकत काफी बढ़ गई है। नेतन्याहू ने हालिया फ्रांस दौरे पर भी योकरेन को आईरन डुम देने का इशारा किया था, अना कि वो सीधेर रूस से टकराने से कत्रा भी रह थे। लेकिन इरान को तबाह करने के लिए नाटो की मदद हासिल करने के मकसद से नेतन्याहू योक्रेन को अपने सबसे ताकतवर एर डिफेंस सिस्टम तक देने का मन बना चुके दिये इस्राइल का आइरन डोम एक मोबाइल एर डिफेंस सिस्टम है ये छोटी दूरी के रॉकेट, आर्टिलरी और UAV को इंटरसेप्ट कर सकता है इसमें इंटरसेप्टर, लॉंचर, कॉमबेट मैनेजमेंट, कंट्रोल सिस्टम और एक ELM मल्टी मिशन रेडार लगे हो है आइरन डोम 70 किलोमीटर के अंदर टार्गेट को इंटरसेप्ट कर सकता है इसका सक्सेस रेट 90 प्रतिशत तक बाना जाता है इस्राइल आइरन डोम को दुनिया का सबसे टाखतवर एर डिफेंस सिस्टम मानता है यही वज़ा है कि जैलन्सकी इसके सरी योकरेन को अब भेत्य बनाना जैलन्सकी और वैनियमिन नेतन्याहों के रिष्टे भी पहले काफी बेधर थे लेकिन जैलन्सकी इस बात से काफी नाराज है कि इस्राइल उनको हत्यार नहीं भेज रहा है जैलन्सकी आरन डॉम को इसकी हासिल करना चाहते थे क्योंकि आरन डॉम का पॉफरमेंस बहुत अच्छा है साल 2022 अगस्त के महीने में फिलिस्तीन के आतंकी गुटों की तरफ से इस्राइल पर 600 रॉकेट आगे गए थे आरन डॉम ने फिलिस्तीन के 582 रॉकेट नश्ट कर दिये थे लेकिन 18 रॉकेट इस्राइल के इस्राइल के इलाखों में किरने में खाम्याब रहे यानि आरन डॉम इस बार 97 प्रतिशत तक प्रभावी रहा ये साल 2021 की तज़्वीरे हैं जब फिलिस्तीन के रॉकेट को इस्राइल के आरन डॉम नश्ट कर रहे थे साल 2021 में हमास ने इस्राइल पर 1500 रॉकेट दा गए लेकिन 1350 रॉकेट आरन डॉम ने नश्ट कर दिये तब आरन डॉम 90 प्रतिशत तक प्रभावी साबित हो है इस्राइल की सरकार अपने एर डिफेंस पर बहुत ध्यान देती है क्योंकि वो जानती है कि अगर आरन डॉम नहीं होगा तो इस्राइल के हालत योफिन के जैसी होगी ऐसे में इरान चाहे कितनी भी धंकिया दे लेकिन सच ये है कि आज भी इस्राइल के आस्मान को चीर पाना मुश्किल ही नामंकिन है कुल मिलाकर जैलनस्की की सारी उमीदیں खत्म होती जा रही है और जैलनस्की को अमेरिका से ही सबसे ज़्यादा उमीद है क्योंकि आस्वान से आ रही कोतिन की मिसाईल है यूकरेन के लोगों का काल बन चुकी है